हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे कि समन्स क्या होते हैं, कब किसी व्यक्ति के नाम पर समन जारी किया जाता है और समन निरस्त कब होता है। तो दोस्तों बात करेंगे इन सभी टॉपिकों पर। और इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें, जिससे आने वाले वीडियो के आप पर नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो दोस्तों आते हैं अपने टॉपिक पर।
समन, जब भी किसी व्यक्ति के नाम समन जारी होता है और उसके घर पहुंचता है तो वो व्यक्ति डर जाता है और वही व्यक्ति डरता है जिसे इस बारे में जानकारी कम होती है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि समन एक प्रकार का न्यायालय द्वारा बुलावा पत्र होता है। समन्स यानी कि बुलावा पत्र, न्यायालय द्वारा बुलावा पत्र आपको भेजा जाता है। अब भाई जब बुलावा पत्र आया है तो सीधी सी बात है भाई, किसी न किसी ने आप पर केस किया होगा, दावा किया होगा, क्लेम किया होगा, तभी तो आपको बुलाया गया है, वरना क्यों न्यायालय बुलाता। तो जो न्यायालय जो समन जारी करता है वो एक तरह का बुलावा पत्र होता है। अब बात आती है कि भाई ये जो समन है वो कब जारी किया जा सकता है, किन मामलों में समन जारी किया जाता है। समन उन मामलों में जारी किया जाता है जो सिविल प्रकृति की हैं। जैसे मान लीजिए आप, आपने किसी को चेक दिया, वो चेक बाउंस हो गया तो उसने क्लेम कर दिया, समन आएगा आपके घर। या मान लीजिए परिवाद, जैसे मान लीजिए आपने मानहानि, मान लीजिए किसी को गाली गलौज दी है, या मान लीजिए मारपीट कर दी है, या मान लीजिए कोई आप लोन नहीं दे रहे हैं, किसी से फाइनेंस लिया आप लोन नहीं दे रहे हैं और उसने आपके खिलाफ केस कर दिया, तो इन मामलों में समन जारी किया जाएगा। अब आप मैं आपको मैं एक उदाहरण दे दूं। जैसे मान लीजिए आपने किसी व्यक्ति को अपना चेक दिया भर के एक लाख रुपए का और वो चेक बाउंस हो गया। चेक बाउंस होने के बाद हो सकता है भाई पहले आपको नोटिस दिया जाए कि चेक बाउंस हो गया, आप धनराशि इतनी दें। अगर आप नहीं देते हैं, लापरवाही करते हैं, तो वो व्यक्ति आपके नाम केस कर देगा। अब बात आती है कि भाई केस कहाँ किया है, जहाँ केस करेगा वो व्यक्ति कहीं भी केस कर सकता है अपने क्षेत्र में। जैसे मान लीजिए कहीं दूर उसने केस कर दिया न्यायालय में, तो उसी न्यायालय द्वारा, उस न्यायालय का नाम लिखा होगा, उस न्यायालय की मोहर लगी होगी, उस न्यायालय द्वारा आपके नाम समन जारी किया जाएगा, आपको ये बताने के लिए कि भाई आप पर ये ये चार्जेस हैं, ये ये आरोप लगाए गए हैं कि आपका चेक बाउंस हो गया, इसलिए न्यायालय आपको इतनी नियत दिनांक को उसमें तारीख डली होगी, इस तारीख को न्यायालय के समक्ष आप हाजिर हों। अब बात आती है कि भाई सिविल मामलों में तो समन जारी होता है। अब बात आती है जैसे मान लीजिए मारपीट हो गई, जैसे मान लीजिए आपने किसी के साथ मारपीट कर दी है, तो वहाँ पर एफआईआर तो दर्ज होगी नहीं, एनसीआर दर्ज होगी, तो वहाँ पर मामला मजिस्ट्रेट के पास जाएगा, तो मजिस्ट्रेट आपको समन जारी कर सकता है कि भाई आप आइए, आपने क्यों मारपीट की, समन जारी, बुलावा पत्र जारी करेगा। लेकिन उस मामले में, मारपीट के मामले में मजिस्ट्रेट वारंट भी जारी कर सकता है, ज़रूरी नहीं कि समन जारी करे, जो मारपीट का मामला है उसमें वारंट भी जारी कर सकता है। वो उसके विवेका अनुसार पर निर्भर करता है। अगर उसे लगता है कि मारपीट ज़्यादा की है और वारंट जारी करना चाहिए तो वो वारंट भी जारी कर सकता है। और समन करेगा तो समन तो बुलावा पत्र होता है कि भाई आप पर ये ये चार्जेस लगा दिए गए हैं, ये आप पर दावा किया गया है, अब आप नियत दिनांक को न्यायालय में आइए। तो न्यायालय जो समन होता है उस पर न्यायालय की मोहर लगी होगी, नाम पता सब लिखा होगा और किस व्यक्ति ने दावा किया वो भी उस पर लिखा होगा। अब बात आती है कि निरस्त समन जो है वो निरस्त कब हो सकता है। देखिए, सबसे पहले तो समन आएगा, आपकी तामील होगी, यानी कि आपके सिग्नेचर होंगे उस पर कि भाई आपकी जानकारी में समन है, आपने, आपको यह जानकारी हो चुकी है कि न्यायालय ने मुझे बुलाया है, यानी कि रिसीव आपसे करवा लिया जाएगा समन की तामील। ठीक है, अगर मान लीजिए आप लापरवाही करते हैं, रिसीविंग नहीं करते हैं, जैसे मान लीजिए किसी नियत दिनांक को उसने बुलाया था और आप उस नियत दिनांक को नहीं पहुँचे तो वो जो समन है वो ऑटोमेटिक निरस्त हो जाएगा। फिर जो आएगा तो अगला दूसरा समन आएगा, वो समन जो है वो बिल्कुल निरस्त हो गया। या मान लीजिए जिस नियत दिनांक को बुलाया गया है उस नियत दिनांक को आप उसी न्यायालय के समक्ष पहुँच जाते हैं, फिर भी वह समन निरस्त हो जाता है। दोस्तों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछें।